वरत का जो नियम है वो एक ही नियम है जो शुमहापुरान के अंतरगत है सुभा पूजा की ठाली लगाई है पांच वरतों का विधान है छटा वरत का विधान नहीं कित्ते वरत पूजन की ठाली लगाई है पूजा की ठाली अभिशेक का समान सब लेकर आप मंदिर में जाए करिए शू मंदिर में जाकर बाबा का जल अभिशेक पूजन करिए जिस हिसाब से आप करते आए हो पूजन की थाली में समान उतना रखना जो शाम को भी आपके साथ चला जाए अलग से नहीं रखना पड़ो अलग से किवल साम को दिये रखो जल रख लो थोड़ा सा और बाक जाओ ठाली को ढag कर रख दीजिए शाम को जब जाओ कोई परषाद उतना इबनाओ जितना भगवान के लिए बना रही । अधि हम यहां ले जाए और बना जितना भगवान के लिए जाएगा जिसमें से तीन हिस्से हों एक पात्र में भरकर ले जाओ दोने ले जाओs पूजन अर्चना करो शाम को अभिषेक नहीं करना है केवल चीटा दे तोड़ा सा जल जो बचा हुआ है उसमें से थोड़ा थोड़ा चीटा दे कर पूजना धी करकर जैसी पूजन सुभाह करी वैसे भावसे पूजन करो पांच दिये थाली में से नीचे रख दो छटवा दिया भी नीचे उतार दो थाली में से पांच दिये लगाना जब परशाद के तीन हिस्से पूरे कर दो परशाद के तीन हिस्से रख दो नीचे फिर दिये लगा दो पांच एक दिया उठा कर जिसको जलाया नहीं है बाबा को निवेधन कर दो बाबा आज मेरा पहला पचुपति विरत है इसको सुईकार करना दिल से बाबा इस कारे के लिए एकपार कर रहे हैं वे बहुत सुना बाबा पचुपति विरत만 कर रहे हूं मैं भी पूर्व में ना जने कितनी योनियां लिए होंगी कौन समयन laughstäres क कर्म करा होगा जो आज मुझे दुख भोग ना पड़ रहा है इस दुख को आप मिटा सकते हो क्योंकि आपका नाम पशुपती नहां थे आप इसको मुद्धाई पिने करो बाबा से विंती करो एक दिया एक परशाद का हिस्सा ठाली में लेकर आजाओ बाबा को निविदन करकर बाकी कवां छोड़कर एक दिया एक परशाद का हिस्सा लेकर आजाओ एक दिया एक परशाद का हिस्सा लाए घर के अंदर प्रवेश करते समय सीधे हाथ की औ और बेट कर अपने घर की और मुख करकर सीधे हाथ की और उस दिये को घर के बाहर पजलित कर दो भगवान से बिंती करो भोलेना आप मेरे घर में प्रविश करकर मेरा कारे सिद्ध करें बाबा को निवेदन करकर अंदर जाइए भोजन करने से पहले जो मीठा है एक हिस्सा प भोजन करें एक समय फलहार कर सकते हो दूसरे समय भोजन कर सकते हो इसमें जरूरी नहीं कि आपको मीठा ही खाना है शाम का जो परशाद बनेगा वो मीठे का ही भोग लगेगा सुबेरे आप अराम से नमकिन का भी फलहार कर सकते हो मीठे का भी फलहार कर सकते हो फलहार के ल नहीं करना है घर में कोई सुतक सावड़ आ गया या कोई ब्रत फजगया एका दशी आ गई या कोई ब्रत आ गया तीज आ गई चतूर्थी आ गई जिसका ब्रत करते हुआ आयो हो तो पशुपती वरत उस दिन मत करो फिर अगले सोंबार कर लेना तीन हो गए एक रे गया बीच का उसको अगले में करो वो चोथे में गिंती में आ जाए पांचवा छूट गया कोई बात नहीं एक महीने बात तो होगा आठ दिन बात तो होगा फंदर दिन बात तो बाबा आज मेरा पशुपती वरत पूर्ण हो रहा है आपके किरपा हो मेरी जोली भरना बाबा बिंदी करो और वो श्रीफल रुपिया रखकर पांच दिये लगाकर एक दिया बापिस लेकर एक हिस्ता पर साथ का लाकर देली पर अपने वही दिया लगाकर अंदर प्रवे अब दुनिया के लोग इस वापशुपती वरत को कहीं इतनी बत्ती लगादो तो इतनी बत्ती का दिया लगाओ तो ऐसा करो तो गलत उसका नियम के सब्रूए amino करने के बाद अगला जबन बरत तो थोड़ा रुकतर करना एक सताथ लगए- लगाए- बरत न करिए-गा थोड़ा रुकतर करिए इंतजार परो तीन महीने का कि बाबा मेरी उपर करता जरुर्ट करेगा दिल से करा है तो वो दिल से देगा का जोली भर करदेगा, ये निशित है, उसका बरत फल देता है। कर नदस्ता है। जरूरी नहीं है कि बरत मात आएक क करेगी, को जितने प्रत रेना उस्स व्रत को बाद माई कि दिश्वकर यह एक ही मंदर में करना जिस मंदर में पहला रख करा है उसी मंदर में पांच कहना है कि यह नहीं कि हम आइके में दो व्रत करके आग अग और तीसरा माईके में अगर ब्रत कर रही हो तो अपनी पूजन का समान अपने ही रुपए का होना चाहिए माईके के पैसे का में चाहिए ऐब कुमारी होती और तुम मायके के समान से पुझन करती अगर पुझन लगता प्रविवा होने के बाद गौत्र बदलने के बाद आप अपना nell पूजन का दन अपना घरचे हम तो यहां तक करते हैं मंदिर में भी अगर लोटा भरा हुआ रखा है मंदिर में बाल्टी भरी रखी है आप पहले अपना कुछ रूपिया दान पेटी में डाल कर फिर आप उस लोटे का प्रयों कर पीपल के पिड़के नीचे पूजन करने गए आउले के पिड़के नीच कर भगवान को मत दीजिए जिस भगवान को देते हो उस भगवान को बुड़ा लगता है कि मेरे सामने खड़ी हो कर थाथ पडोसी के आगे फेला रही है तुम मुझसे मांग मैं तुझे जोली भर कर दो प्राप्त हुआ बहुत सुंदर प्रिश्ण है आपका गुरुजी पश्युपति व्रत में जो छे दिये लगाए जाते हैं उसमें बत्ती गोल लगाना चाहिए कि लंबी लगाना चाहिए प्रिश्ण बहुत अच्छा है एक बाद जोड़ा ताली बजाओ भगवाटी दोनों विराजमाद आप दोनों तरह की बत्ती शंकर के मंदिर में लगा सकते हैं जहां देवी के मंदिर में अकेली देवी होती है तो वहां पर फिर लंबी बत्ती का क्रमा जाता है पर जहां पर देवदी देव महादेव भी है पारवती भी है वहां आप खोल भी बत्ती स पाच्वा व्रत्त पून होने पर 180 पर चावत पेल पत्र चड़ाते हैं, सबको एक साथ चड़ा देना चाहिए, कि एक एक करके चड़ाना चाहिए, वैसे शास्तरीती के अनुसार पशुपती व्रत्त में, जो पाच्वा सुम्मार पून होगा, और आप 108 अगर कोई वस्तू चड़ा रहे हो, तो एक एक करकर, श्री शिवाये नमस्तु श्री शिवाये नुन चो न्रीम, एक एक करकर चड़ाना चाहिए, एक साथ हाट में लिया और एक साथ नहीं चाला, बहुत अच्छा प्रिशन है, एक प्रिशन जो आपने किया था, उसका उत्तर इस कथा में चल कहें कर चलें जाओं बटी बहुत सुंदर प्रिश्न हैं आपके बहुत भाव से और अनन्द से अपने कर राव जन्मानस के कल्याण के प्रिशन है यह के अवल आपके लिए नहीं है यह सब के लिए इतने जोड़दार प्रिश्न है जो गलती भी करते होंगे तो इसको सुधा बरणुकाश्चुक्त है आपने कहा की नंदी के कानों में कहना चाहिए लोग हस ते हैं बताओ नंदी के कानों में भगवान को कहना चाहिए वैसे तो हम आपको एक बातते हैं कि दुनिया के लोग किसी दूसरे धर्म की कभी हसी नहीं उड़ाते, दुनिया के लोगों को दूसरे का धर्म अच्छा लगता है, दुनिया के लोग सबसे जादा हसी उड़ाते हैं, तो हमारे सनातन धर्म की ही उड़ाते हैं, और जी खुद उड़ाते हैं, दूसरे उड़ाने हमको पुरा लगता है हमारे सनातन दर्म हमें पुरा लगता है अरे भाई लोग करते हैं कि नंदी के कान में करते हो यह कोई हमारे पुराणों में या सास्त्रों में लिखा है भगवती बेन साहू आपको धन्यवाद देना चाहूंगा और एक बात कहना चाहूंगा जितनी भी शुमहा पुराण के अंतरगत चाहे उपाय जो बताए जाते हैं कि बेलपत्री ऐसे चड़ाना काली मिर्च ऐसे चड़ाना चावल ऐसे चड़ाना धतूरा का क्या महत्व है शमी के पत्ते क क्या महत् वहे वेल्पत्री के पत्ते का क्या मात्व है यो जीति भी बीकित बताई या जाती है यह सब पुरान के अंतरगत से बताई जाते है आप दुनीया के लोग इसको चाहें टोटका कह दे चाहें दुनिया के लोग से चुछ नब कर पर हज़ आप लोगों को प्रणदा का पती लेकर जा रहा है। ब्रणदा की बक्ती में लीन रहती थी उसको तो जलंधर को सबसे ज्यादा तकलिफ थी नरहेंड से पर शिव के पास आगया क्योंकि इर्शा प्रवत्ति अभी कथा में कहां कोई कोई ऐसा होता है जिसको तुमसे बेर नहीं होता तो और अंदर से इर्शा जाती है कोई कोई ऐसा होगा जिसको अंदर से इर्शा जाती है अपने आप अपने आप अंदर से इर्शा जाती है उसका कोई बेर इर्शा जाती है बीतर से इर्शा जाती है ना आप उससे मिले हो ना कभी वो आप उसके सामने बेठे हो कई लोग किसी न तो हम लोग फूज भी लेते हैं क्यों सब उनसे मिलकर आयो कि तुम कभी नहीं मिलकिया कभी उनका सामना हुआ नहीं हुआ तो फिर बुराई के उगर एक ने कर दी ती इसलिए हमारे ध्यान में था तो हमने भी घर दी लो वो फुमा में डूपके मरेगा तो तू भी मरेगा गा नंदी सामने बेठा है गणे जी को मालूम पड़ गया कार्ती के को मालूम पड़ गया मा पार्वती जी का हास्त कमल जलंधर ने पकड़ लिया और लेकर चला मालूम पड़ गणे जी को कुरोध आगया और गणे जी महरा जाए शिव जी को जगाने लगे पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी पिता को जगा रहे है बगवान चंकर नहीं उखे तप में लीग ते क्या करें हम जलंधर के पास में इतना बल है इतना बल है और पिता की आगया नहीं होगी तो हम कैसे मार देंगे इसको मारने को तो मार देंगे मा ने आगया करी थी कि जलंधर उसको तारका सुर को मार दो तो खारती कि ने तारका सुर को मार दो शिवजी की आजया नहीं तो हम इसको कैसे माँदे? सब कुछ गणेजी ने देख लिया संकर जी के उपर बहुत बहूत बहुत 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 प्रांतना करकर देख लिये पर संकर जी नहीं जागे तब आकरी में विनायखने गणेशने जितनी लोग आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हैं जितने लोग फेस्बुक यूटूब पर कथा सुन रहे हैं इस बात को याद रखना कि नंदी के कान में कहने से क्या होता है वो ये इस कथा से सीख लेना आखरी में गणेज जी को लगा किसको कहूँ संकर जी भी तप में है नंदी भी तप में है मैं किसको कहूँ शिव जी को कह के कर ठक गया किता जी को बोख